नमस्कार दोस्तों, मैं Kanu Sagar और Kanu Sagar चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम सीखेंगे paytm में से किस तरह हम अर्निंग कर सकते हैं, मतलब पैसे कमा सकते हैं। तो इससे पहले मैं आपको एक विनती करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर देना, ताकि आपको नए नए वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहे। तो आइए देखते हैं, मैं आपको पहले paytm में किस तरह मैंने अर्निंग किया हुआ है उसके बारे में बता देता हूं मैं आपको। तो यहाँ पर <coughs> देख सकते हो कि यहाँ पर पहले पासबुक में मैं आपको दिखाता हूँ। ये पैंतीस जो है उनके आप देख सकते हो, नीचे ले जाता हूँ। मैंने ये एप्लीकेशन के एक एप्लीकेशन है टाइपराइटर, उसके ज़रिए मैंने पैसे कमाए हैं। तीस तारीख से लेकर मैंने शुरू किया है। ये जो अर्निंग है छः छः रुपये हर रोज़ की है, वो मैंने सिर्फ आधे घंटे में ही कमाया है। आप ज़्यादा समय निकालें तो आप उससे भी ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। आप अपनी ताकत की ज़रिए आप जितना समय निकालोगे उस एप्लीकेशन में, वैसे आपको इतना अर्निंग मिलता जाएगा। छः से क्या आप पचास सौ तक भी आप कमा सकते हो, उससे ज़्यादा भी कमा सकते हो। तो देखते हैं किस तरह आ, कौन सी एप्लीकेशन के द्वारा। पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको वहाँ पर लिखना पड़ता है टाइप टाइप राइटर लिखना है। ये जो दूसरे नंबर का सिंबल आया हुआ है, ये इसको आपको क्लिक कर देना है। आपको बराबर देखना है, ये ऐसा सिंबल होना चाहिए, typewriter read write and earn from storage. तो <coughs> यहाँ पर मैंने पहले से ही वो इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए आपको पहले इंस्टॉल कर देना है। जितने भी इन्फॉर्मेशन वो लेते हैं उनको देना है, पूरी इन्फॉर्मेशन टाइप करके सबमिट कर देना है। फिर बाद में आपको ये जो एप्लीकेशन है उनको ओपन करना है। हम देखेंगे कि किस तरह उसका यूज कर सकते हैं। आपने जब पूरी इन्फॉर्मेशन डाल दी होगी तो इसी तरह एक पेज आएगा जिसको हम होम पेज बोलते हैं। सबसे दाईं ओर तीन डॉट्स हैं, उसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको इसी तरह का फंक्शन मिलेगा। दाईं ओर ये पहला है, आ, मतलब कमेंट है, मतलब ये समझ लीजिए कि कमेंट का एक सिंबल है, है ना। तो यहाँ क्या होता है कि आपने एक कोई भी स्टोरी पब्लिश की हो तो उसको जो कर्सर मिलते हैं तो उसके बारे में बतावे है, बताते हैं, या फिर आ, आपने किसी को फॉलो किया है और फॉलो किया है तो उसने जो भी नई कोई स्टोरी पब्लिश की होगी तो उसके बारे में भी आपको यहाँ से जानकारी मिल जाएगी। ये है अपने खुद की स्टोरी लिखना, लिखने के लिए, ये है आपको कितना पॉइंट मिला है इसके लिए बकेट की तरह, ये है हमारा आ, खुद का इंफॉर्मेशन, ये सेटिंग के बारे में है और ये होम पेज है। आइए देखते हैं। सबसे पहले आपको बताऊँ, बताता हूँ कि किस तरह मिलता है। जैसे कि पहले ये बकेट के ऊपर मैं जाऊँगा क्योंकि यहाँ पर मुझे पॉइंट मिले हुए हैं, 234 पॉइंट यहाँ पर मुझे मिले हुए हैं। आप कैश आउट कर सकते हो 300 पॉइंट हो जाने के बाद। तो ये 234 है। तो बताता हूँ कि किस तरह पॉइंट मिलते हैं। हर एक कर्सर का आपको दो ही पॉइंट मिलेगा। तो सबसे मैं पहले जाऊँगा होम पेज में। होम पेज में जाता हूँ तो उनको बहुत सारे जितने भी पब्लिश हुई है स्टोरी यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। पहले कोई भी एक स्टोरी पर मैं क्लिक करूँगा, जैसे कि चांदनी रातें हैं उसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। फिर बाद में आपको क्या करना है, ये आंख जैसी दिखने वाले जो है फंक्शन उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो ये वसुधा उत्तम है, मैंने उसे फॉलो किया हुआ है। तो यहाँ पर ये मुझे बता रहा है, इसने जो लिखा है ये आप पढ़ सकते हो अगर पढ़ना है तो, नहीं तो फिर आपको ये जो सिंबल है उसको ऊपर क्लिक करो। बाद में एक से दस लेकर कर्सर होते हैं। आप एक कर्सर देते हो, दो कर्सर देते हो या दस कर्सर देते हो तो आपको दो ही पॉइंट मिलने वाला है। जैसे बताते दो सौ चौंतीस तो हमारा पॉइंट था ही, मैं यहाँ पर इनको छः पॉइंट देता हूँ और सौ लव पर क्लिक कर देता हूँ। तो आ, ये थैंक यू फॉर वॉचिंग का भी आ जाएगा। फिर आपको उसके ऊपर दाई और तीन जो डॉट्स है उसके ऊपर क्लिक करना है तो ऐसे मेनू आ जाएंगे। अब हम बकेट में जाते हैं कि हमारा जो पॉइंट था अब कितना देख सकते हो, दो सौ चौंतीस था वो दो सौ छत्तीस हो गया। हाँ, अब आपको कैश आउट करना है तो तीन सौ तो पॉइंट होना ही चाहिए। एक पॉइंट का आपको दो पैसे मिलते हैं। तीन सौ पॉइंट होएगा तो आपको छः रुपया मिल जाएगा, पैसे में से कन्वर्ट हो जाएगा। कैश आउट करोगे आप तो उस उसमें आपको paytm नंबर डालना पड़ेगा, जिस जो paytm नंबर डाल सकते हो। अब हम बात करते हैं आ, ये जो है कमेंट वाली, उसमें मैंने बताया था उसी तरह आपने पब्लिश की है तो आपको पब्लिश करने के बाद जितने कर्सर मिले हैं उसके बारे में बताएंगे। जैसे कि यहाँ सुभागी चौकसी ने dream believe and achieve story करके पब्लिश की है, और तो उसको आप टच करके पॉइंट दे कर्सर दे सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि देखो यहाँ पर ये मेरी जो शायरी है मैंने पब्लिश की थी। पब्लिश हो जाने के बाद मुझे जिस जिस लोगों ने कर्सर दिए, जैसे कि ये पाटिल मुझे सात कर्सर दिए गए हैं, ये सिद्दीक ने सात, कुमार ने सात, इसी तरह सत्यम ओम ने दस कर्सर दिए गए हैं। तो ये जो कर्सर है, ये कर्सर जितने कर्सर होते हैं, आपने कोई पब्लिश की है स्टोरी तो हर एक कर्सर का एक पॉइंट मिलता है। दस है तो दस पॉइंट मिलेगा। अगर किसी को आप जब कर्सर करते हो तो उनको सिर्फ दो ही पॉइंट मिलता है। आप चाहे दस ले लो या आठ ले लो या सात ले लो, फिर भी आपको दो ही पॉइंट मिलता है।
लेकिन पब्लिश करने से बहुत फ़ायदा होता है कि आपको जितने भी लोग कर्सर करेंगे, जितने कर्सर करेंगे, सात हो या दस, तो उसी तरह का आपको पॉइंट मिलेगा। मान लीजिए सात कर्सर करते हैं तो सात पॉइंट मिलेगा, दस करते हैं तो दस पॉइंट मिलेगा। तो पब्लिश भी अच्छा रहेगा, तो उससे हमें मुनाफा ज़्यादा रहेगा। हम फिर आ जाते हैं, ये आ, हमारा इन्फॉर्मेशन है। देखते हैं कि आपको एक फॉलोअर्स है, फॉलोइंग है, आपने जितनी भी स्टोरी लिखी है वो है, और कितने लोगों को फेवरेट लगाई है। तो इसी तरह आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है। आ, सेटिंग है, आप, आप उसमें कुछ सुधार वुधार करना चाहते हो तो, तो उसी तरह यहाँ पर जो है आ, किस तरह हम राइट कर सकते हैं स्टोरी और फिर कैसे पब्लिश कर सकते हैं, देख सकते हैं। टाइटल देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक टाइटल दे दिया है। कैटेगरी आप क्या करना चाहते हो, मतलब ब्लॉग है, क्राइम है, कोई कविता है। जैसे मैं मान लीजिए कॉमेडी पर क्लिक किया, रख दिया। टैक्स, टैक्स क्या होता है कि कोई लोग कभी-कभी टैक्स के ज़रिए सर्च करते हैं, अगर नाम ना पता हो तो। हैं, इसी तरह आप कुछ भी लिख सकते हो, अपने जो भी आपने लिखा उसके लगने वाला शब्द लिख सकते हो। और चूज लैंग्वेज ऊपर अगर इस किस तरह आप अलग-अलग भाषा है उसमें लिखना चाहते हो कि मैंने कि मैं हिंदी में लिखता हूँ, ओके कर देना है। यहाँ पर चेंज your cover, अगर ये कवर आपको नहीं रखना है तो रखना है तो सीधा स्टार्ट कर सकते हो राइटिंग, या फिर अपने नहीं रखना है दूसरा रखना है तो इन पर क्लिक कर दीजिए, फिर ये प्लस पर क्लिक कर दीजिए। आप किस में से ये लेना चाहते हैं, लाइब्रेरी में पड़ा है या सीधा सा कैमरे का उपयोग कर कर या नहीं करना है, तो जैसे कि लाइब्रेरी में ले लीजिए। तो इसी तरह मान लीजिए कि मुझे एक <coughs> यहाँ पर ये अच्छा लगता है, तो आपको जितना भी लगे उतना इस पर डन कर देना है, तो आ जाएगा। ऐसे क्लिक कर देना है, फिर आपको लिखने का स्टार्ट कर दो। यहाँ पर अलग-अलग फंक्शन है, बोल्ड है, इटालिक है, अंडरलाइन है, या फिर आपको किस तरह का वर्ड नीचे अंडरलाइन चाहिए या बैकग्राउंड किस तरह का चाहिए, तो आप कुछ भी लिख सकते हो। लिख जाने के बाद आप ड्राफ्ट भी कर सकते हो या पब्लिश भी कर सकते हो। पब्लिश करने के बाद वो लोग जब फाइनली हमें अप्रूव करते हैं तभी हमारा पब्लिश होगा, नहीं तो नहीं होगा। और ड्राफ्ट अगर आप अगर लिख अभी लिखना चाहते हो, बाद में आप पब्लिश करना चाहते हो तो ड्राफ्ट भी कर दीजिए, तो पब्लिश नहीं हुआ सीधा ड्राफ्ट हो जाएगा। चलते हैं हम सीधा ये मेनू में। तो इसी तरह ये हम है वो का पैसे कमा सकते हैं। आ, मैं तो ये कहता हूँ कि आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरी लिखो या कोई जोक्स लिखो या शायरी लिखो और उसे पब्लिश करते जाए, ताकि पब्लिश करने से हमें बहुत मुनाफा होता है। अगर आपको ये मेरा वीडियो सही में अच्छा लगा है तो उसको शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। अपने।